हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम दोस्तों, विशेष ज्ञान के वीडियो सेशन में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आपके समक्ष फिर से उपस्थित हूँ एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। दोस्तों, आज का जो वीडियो का टॉपिक है ये हमारे effective handwriting for success series से रिलेटेड है और इस वीडियो में जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम है इंसान और हैंडराइटिंग में क्या संबंध है, यानी कि human being and handwriting. एक इंसान है, उसकी हैंडराइटिंग उसके लाइफ से कैसे जुड़ी हुई है, इसके बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि हमारी जो एक्शन है, हमारे थॉट्स हैं, हमारे हैबिट्स हैं, हमारे बिहेवियर हैं, उनका हैंडराइटिंग में क्या योगदान है और हैंडराइटिंग को हम कैसे कोरिलेट कर सकते हैं और कैसे हम हैंडराइटिंग देख के किसी के बारे में ये बता सकते हैं कि इसका हैबिट कैसा है, इसका थिंकिंग कैसा है, इसकी थॉट्स क्या है। तो आइए हम इस टॉपिक को हैंडराइटिंग के माध्यम से एक्सप्लेन करते हैं कि क्या है। दोस्तों, अगर human Being की बात करें, मानव मानव की बात करें, मानव जीवन की बात करें या इंसान की बात करें, तो पहला क्या है, एक हमारे थॉट्स होते हैं, जो कोई चीज़ हम सोचते हैं, उसके बाद क्या होता है, उस थॉट्स के बेसिस पे हम एक्शन लेते हैं। फिर एक्शन लेते लेते अगर हम इसको रिपीट करते हैं, हमारा एक्शन क्या होता है, एक हैबिट में कन्वर्ट होता है। और हैबिट क्या होता है, हैबिट हमारे कैरेक्टर का निर्माण करता है। तो जो ये थॉट्स है, एक्शन है, हैबिट है, कैरेक्टर है, एक एक सीक्वेंस में प्रोसेस होता है जो हमारे चल अंदर चलते रहता है। जो किसी के बारे में हम सोचते हैं, उसके हिसाब से हम काम करते हैं और काम को बार बार करते हैं, उसको एक रेगुलर रूटीन बेसिस पे यूज करते हैं, तो हमारा क्या होता है, फाइनली हमारे कैरेक्टर के रूप में आता है। तो ये रहा Human Being का जो है ये एट्रीब्यूट्स है, ये बताता है या गुण है वो ये है। अब हमको ये देखना है कि ये गुण या एट्रीब्यूट्स जो हम Human Being के बारे में बात करते हैं उसको हम हैंडराइटिंग से कैसे कोरिलेट करेंगे। तो अगर हम हैंडराइटिंग की बात करें तो जैसे आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है जो पैराग्राफ है, इंग्लिश में लिखा हुआ जो एक सेंटेंस के कॉम्बिनेशंस हैं, उसको हम कैसे कोरिलेट करेंगे। इसमें क्या है, इसमें लेटर्स हैं, फिर लेटर से क्या बना हुआ है, वर्ड बना हुआ है, और वर्ड मिलकर क्या निर्माण करता है, एक सेंटेंस का निर्माण करता है, वाक्य का निर्माण करता है, और कई सेंटेंस मिलकर एक पैराग्राफ बनाते हैं। तो जो हमारा इंग्लिश का एक पैराग्राफ है, इसका बेसिक लेटर है, लेटर के कॉम्बिनेशन से वर्ड बनता है, यानी कि शब्द बनता है, अक्षर से शब्द बना, फिर वर्ड से क्या सेंटेंस बना, वर्ड मिलकर क्या बनाता है, एक सेंटेंस बनाता है जिसको वाक्य बोलते हैं, और वाक्य कई वाक्य या कई सेंटेंस मिलकर पैराग्राफ का निर्माण करते हैं। अब देखते हैं कि जो हमारे जो राइटिंग में या हमारे हैंडराइटिंग में जो लेटर है वो क्या इंडिकेट करता है, वर्ड है वो क्या इंडिकेट करता है, सेंटेंस क्या इंडिकेट करता है, और ओवर जो हमारे जो पैराग्राफ हमें कंप्लीट लिखते हैं उसका कोरिलेशन हमारे लाइफ में कैसे है, Human Being के कैरेक्टर, बिहेवियर, थॉट्स, एक्शन, ये कैसे कोरिलेट करता है हमारे हैंडराइटिंग से। तो अगर हम बात करें Human Being के थॉट्स की, तो थॉट्स क्या है, जब हम कोई चीज़ सोचते हैं, हमारे दिमाग में कोई चीज़ आता है, फर्स्ट जो इंप्रेशन है वो क्या है, हमारा थॉट्स है, और थॉट्स जो है हमारे लेटर को इंडिकेट करता है। हमारी थॉट्स कैसी है, हमारे सोचने की तरीका कैसा है, हमारे कैसे सोचते हैं क्या है, जो भी जनरेट होता है वो हमारे लेटर्स पे, जो हम लेटर लिखते हैं उससे कोरिलेट करता है। यानी कि हमारे जो इंग्लिश की हैंडराइटिंग हम लिखते हैं उसका लेटर हमारे थॉट्स को बताता है। उसके बाद एक्शन जो है, एक्शन क्या होता है, एक्शन वर्ड को बताता है, यानी कि वर्ड का जो कोरिलेशन है हमारे एक्शन से लेता है। हमारी लाइफ में जो एक्शन लेते हैं वो वर्ड से रिलेट करता है। और जो हैबिट है, जो हमारी आदतें हैं, वो हमारे क्या है, सेंटेंस से कोरिलेट होता है। जो सेंटेंस है वो हैबिट को कोरिलेट करता है, हमारे आदत को कोरिलेट करता है। और कई सेंटेंस जो मिलकर हमारा क्या करती हैं, कैरेक्टर बनाती हैं, और कैरेक्टर हमारा डिफाइन करता है, पैराग्राफ बताता है कि हमारी कैरेक्टर क्या है। तो ये रहा कोरिलेशन की Human Being यानी कि इंसान और हैंडराइटिंग, उसकी हैंडराइटिंग कैसे उसको एक दूसरे को कोरिलेट करती है, इसके बारे में मैंने डिस्कस किया कि थॉट्स, एक्शन, हैबिट, कैरेक्टर हमारे letter, word, sentence and paragraph से कैसे रिलेटेड है। तो दोस्तों आपको मैंने कई वीडियो जो बनाए हैं इसके पहले handwriting analysis का, तो being a certified handwriting analyst मैं ये बार बार बताता हूँ कि handwriting analysis जो है एक बहुत ईजीएस्ट वे है, तरीका है जिससे आप अपने आप को अच्छे से समझ सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपने आप को या आपकी कोई भी नियर एंड डियर हैं उनकी हैंडराइटिंग के माध्यम से उनका स्वॉट एनालिसिस यानी कि स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट्स, उनकी पर्सनालिटी, उनकी हेल्थ कंडीशन को आपको समझना है, जानना है, आपकी क्या वीकनेस है, आपका क्या पे एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, इन चीज़ों को अगर आप अच्छे से जानना चाहते हैं तो आप एक बार अपनी handwriting analysis कीजिए या मुझे मेल कीजिए और कहीं से भी कीजिए, करवाइए इसको, क्योंकि ये जो सोर्स है handwriting analysis ये आपके बारे में बहुत चीज़ें को एक्सप्लेन करता है। तो आप इस मेल आईडी पे आप एक A four paper, plain paper में जो आपका नेचुरल राइटिंग है उसको लिख कर मेल कीजिए, या कोई भी जानकारी आप हमसे जुड़ना चाहते हैं इस graphology के साइंस के माध्यम से, आपकी कोई भी रिक्वायरमेंट है, आप इसमें स्टडी करना चाहते हैं या आप अपने बारे में जानना चाहते हैं, आप अपनी सिग्नेचर एनालिसिस करवाना चाहते हैं, तो इस मेल आईडी पर मुझे मेल कीजिए, हम फिर फर्दर आपको कांटेक्ट करेंगे और उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों जो ये टॉपिक रहा जिसको हम कंक्लूड करें और इसको हम समराइज़ करें, तो मैंने इस टॉपिक में डिस्कस किया कि Human Being और हैंडराइटिंग एक दूसरे से कैसे कोरिलेट करती है। हम जो लिखते हैं और हमारे जो पर्सनालिटी है उसमें क्या कोरिलेशन है, हमारे एक्शंस, थॉट्स, हैबिट, कैरेक्टर कैसे हमारे letter, word, sentence and paragraph से मिले हैं। दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये जो वीडियो है ये graphology या handwriting analysis के जो साइंस है इसको आपको किसी फॉर्म में कहीं ना कहीं एड ऑन करता है, आपके नॉलेज के फॉर्म में, आपके बिहेवियर के फॉर्म में, आपके चेंजेज के फॉर्म में, जो भी चेंज करना चाहते हैं, अंडरस्टैंडिंग के फॉर्म में। तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और आपके भी कुछ फीडबैक्स हैं, पॉइंट हैं, उसको कमेंट और के माध्यम से सूचित कीजिए ताकि हम उस पर फर्दर एक्शन लें। और आप पहली बार आएँ तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की वीडियोज़ हैं जो ऑकल्ट साइंस से हैं, हमारे मोटिवेशन से रिलेटेड हैं, जो नॉलेजेबल वीडियो है, टाइम टू टाइम मैं अपडेट करता हूं ताकि आपको समय पे इसकी नोटिफिकेशन मिले और इसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं।
मिलते हैं फिर आपसे दोस्तों नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अब तक खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और अपने गोल के प्रति अग्रसर होकर काम कीजिए। थैंक यू। और मैं आशा करता हूं कि आने वाला जो समय होगा आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा।